Hello guys, welcome to YouTube news podcast. आज की पॉडकास्ट सच बताऊं तो मुझे बनाने में भी शर्म आ रही थी, और जिनके बारे में बन रही है उन लोग को वो सब करते हुए शर्म नहीं आ रही है। थंबनेल से तो आप लोग समझ ही गए होंगे कि पॉडकास्ट किसके बारे में है। जी हाँ, वो माँ बेटे की जोड़ी के बारे में है जिन्होंने इंडिया की नाक कटा के रखी है, हमारे संस्कृति की, सभ्यता की, सबकी नाक कटा के रखी हुई है। माँ बेटे के रिश्ते को बदनाम करके रखा हुआ है। माँ बेटे के रिश्ते के नाम पे धब्बा है ये दोनों। अब जो लोग इन दोनों के बारे में नहीं जानते हैं उनको थोड़ा सा नॉलेज दे दूं। जो आपने थंबनेल में पिक्चर्स देखी वो एक माँ बेटा है जो देखने में बिल्कुल ही नहीं लग रहे हैं। उनके एक फैमिली की पिक्चर अब मैं यहाँ अटैच करूँगी, वो उनकी फैमिली है। जहाँ तक मेरा अंदाज़ है, मुझे तो ये एक फैमिली लगती ही नहीं है। किसी एंगल से कोई मैच नहीं लगता है फैमिली में। मुझे लगता है ये गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड ही हैं, बस वो दो पापा और बेटी कभी-कभी लेके आते हैं वीडियोस में ये दिखाने के लिए कि ये फैमिली है, और डेलिबरेटली पापा को इतना ओल्ड दिखाया गया है। मतलब ऐसी कोई चीज़ नहीं है जो इन माँ बेटों ने नहीं की है। एंड बेटा तो चलो बच्चा है, उसकी बात तो बाद में होगी। मतलब ये कौन से एंगल से माँ, ठीक है देखने में नहीं लगती है, बहुत लेडीज़ ऐसी होती हैं देखने में छोटी सी क्यूट सी लगती हैं, बट बिहेवियर से तो आखिर माँ लगती हैं। इनका बैकग्राउंड कुछ ऐसा है कि इनकी शादी बहुत जल्दी हो गई थी, ठीक है हो गई थी, ट्विंस बच्चे हुए उनको, एक बेटा और बेटी, जिसमें से बेटा आपको हर इमेज में दिखेगा, बेटी कुछ पचास पोस्ट के बाद एक पोस्ट में बेटी फोटो में दिखती है और एक में फैमिली दिखती है, बाकी पचास में ये माँ बेटे ही दिखते हैं, चाहे वो घर हो, चाहे वो बार हो, चाहे वो होटल हो, चाहे वो मॉल हो, चाहे वो कैफ़े हो। तो मुझे तो यही नहीं समझ में आता है कि ये दो ही हर जगह क्यों जाते हैं और बेटी को कहाँ छोड़ देते हैं हमेशा। ठीक है पापा ऑफिस गए होंगे, बेटी तो चलिए मानते हैं कि एटीन या एटीन के पहले रचना की शादी हुई, ठीक है, तब छोटी थी, दिमाग भी छोटा था, पर मुझे तो लगता है जैसे जैसे इसकी उम्र बढ़ी दिमाग और पीछे चलता गया है। मतलब बच्चे कैसे पालने चाहिए शायद इसको पता ही नहीं है, या खुद अभी तक वो बड़ी ही नहीं हो पा रही है, तो बस बेटा बड़ा हो गया है तो ये गंदी लेवल की हरकतों पे आ गई है। मतलब क्या संस्कार बच्चों को देगी, इनकी आगे की जनरेशन क्या होगी और वो लोगों को क्या दिखा रहे हैं। मतलब कंपटीशन यहाँ पे फॉरेन से हमारी टेक्निकलिटी में थी, ना कि वल्गैरिटी में। इन दोनों ने तो उनकी भी लिमिट्स क्रॉस कर दिया। फॉरेनर्स को ये सब देख के शर्म आती होगी। जा कहाँ रहा है आखिर ये कल्चर हमारा? कहाँ कोई दिखा रहा है दो और तीन बीवियां हैं, कहाँ नाबालिग बच्चों की शादी और बच्चे, मतलब फेमस होने के लिए अगर कुछ नहीं है तो इतनी लेवल्स और लिमिट्स क्रॉस कर लेंगे ये लोग। और हमारा इंडियन कल्चर, उसकी तो पूरी की पूरी धज्जियाँ ही उड़ रही है। और इन दोनों के लिए तो अश्लील के सिवाय और कोई वर्ड निकलता ही नहीं है। आप इनका इंस्टाग्राम का या यूट्यूब पे तो अभी इन्होंने व्लॉग्स डालना स्टार्ट किया है, इंस्टाग्राम का कमेंट बॉक्स देखिए, इतने गंदे गंदे कमेंट्स, मैं तो एटलीस्ट एक भी रीड करके नहीं बता पाऊंगी, जिसको देखना है जाके देख सकते हैं। मतलब मुझे तो बात करने में ही शर्म आ रही है, और वो लेडी वो सब अपने बच्चे के साथ कर रही है जो शायद खुलेआम आज तक इंडिया में हस्बैंड के साथ करने में भी नॉर्मल घर के लोग सोचते हैं कैमरा पे, और ये मैडम अपने बेटे के साथ कर रही है ये सब। उससे तो अच्छा है कि इसको बच्चे ही ना हुए होते तो कम से कम गंदगी नहीं फैलती इतनी ज़्यादा। उनके हस्बैंड कैसे ये सब देख सकते हैं? कोई तो उनकी फैमिली होगी, दादा दादी, नाना नानी, मामा मामी, चाचा चाची, उनको ये सब नहीं दिखता है सोशल मीडिया पे अगर हमको दिख रहा है तो। इसलिए मुझे लगता है कि ये या तो फैमिली है ही नहीं, सिर्फ इल्यूजन क्रिएट किया गया एक फैमिली का, सिर्फ वायरल होने के लिए। और हर पोस्ट में ऊपर क्लियरली मेंशन होता है मॉम एंड सन। अगर वो ना लिखा हो ना तो कोई नहीं मान सकता है कि ये माँ और बेटा है। और उसके बाद अगर गर्लफ्रेंड बॉयफ्रेंड है या हस्बैंड वाइफ है ना, तो भी उनको अश्लील वर्ड ही मिलेगा। ऐसे उनका बिहेवियर होता है वीडियोस में। हाँ, आजकल हम लोग उतना फॉरवर्ड हो गए हैं कि मदर और बच्चों का रिलेशन जो होता है एक फ्रेंड की तरह होता है, बट एक बॉयफ्रेंड और गर्लफ्रेंड की तरह नहीं होता है। आप, आप बच्चों के साथ उतना ओपन अप रहो कि कुछ भी है तो आपके बच्चे सब कुछ आपके आपके साथ शेयर करें, तो उतना आप फ्रेंडली रहो उनसे, स्ट्रिक्ट ना रहो। पर ये तो लिमिट्स ही क्रॉस्ड है। कहाँ लेके जा रहे हैं ये लोग इंडियन कल्चर को, बस एक व्यूज़ और कुछ पैसों के चक्कर में। मन बहुत ही दुखी है ये सब देख के कि आगे हमारे कल्चर का क्या होगा, आगे की जनरेशन का क्या होगा। पहले माँ को भगवान और गुरु की तरह पूजा जाता था, अगर भगवान के बाद किसी का दर्जा होता है तो वो माँ है। यहाँ पे तो माँ को ही गर्लफ्रेंड बना के रखा हुआ है। आई रियली होप कि जो मैं गेस कर रही हूँ कि ये एक फैमिली नहीं है, सिर्फ एक, एक इल्यूजन क्रिएट किया गया है फैमिली का, वो ही हो काश, और वो कभी ना कभी सबके सामने सच आ जाए। नहीं तो एक माँ बेटे के रिश्ते से लोगों का विश्वास उठ जाएगा, जो सबसे पवित्र रिश्ता होता है, सिर्फ ऐसे लोगों की वजह से। आप सबका क्या कहना है कमेंट्स में ज़रूर बताइएगा। आज के लिए बस इतना ही, मिलूंगी फिर बहुत जल्दी। Bye for now, thanks for tuning into this podcast. Till then, like, subscribe, comment and share.